हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम लोग मैथ पढ़ेंगे। मैथ में सबसे पहले जो सिलेबस है वो Simplification, सरलीकरण है, जिसमें सरलीकरण में BODMAS Rule का फॉलो किया जाता है। ये BODMAS Rule है क्या? इसमें सारे मीनिंग्स हैं, जो बी है, ओ है, डी है, एम ए एस, इसके फुल फॉर्म है। इसी से ये रूल बना है। जैसे हम यहाँ पर बी का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट है, और ब्रैकेट में ये बड़ा ब्रैकेट है, ये मझला ब्रैकेट है, ये छोटा ब्रैकेट है। क्वेश्चन का सीक्वेंस इसी तरह से करेंगे। आगे पहले बड़ा ये छोटे ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर मझले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर लास्ट में सबसे बड़े ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। ओ का मतलब ऑफ है, जो यहाँ ओ है ना, इस ये दूसरा सीक्वेंस दूसरे पर है। ओ का मतलब आप, आप का मतलब का होता है, का का मतलब गुणा होता है। मतलब हम जब क्वेश्चन करेंगे तो दिखाएंगे कि यहाँ पर हम ओ के स्थान पर गुणा ले लेते हैं और इसको इस, इस क्रम में सॉल्व करते हैं। और डी का मतलब डिवीजन है, मतलब भाग है। एम का मतलब मल्टीप्लिकेशन गुणा है। ए का मतलब एडिशन जोड़ है। एस का मतलब सब्सट्रैक्शन घटाव है। दोस्तों आइए अब ये BODMAS के रूल पर हम एग्जाम्पल को देखते हैं। अभी आप लोग को सब बताएं, इसके अनुसार अब ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसका देखिए, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जो पहला क्वेश्चन है इसमें दो प्लस दो चार कर देते हैं, भागे दो कर देते हैं, तो इसका फिर आंसर निकालते हैं, दो निकालते हैं। ये गलत है। जब इस रूल को फॉलो करेंगे तो सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे, देखिए इसमें पहले ये प्लस है तो एडिशन नहीं करेंगे, इसमें सबसे पहले डिवीजन को हम करेंगे। तो डिवीजन यहाँ पर आया तो इसको पहले सॉल्व करेंगे। तो दो भागे दो कितना होता है, एक होता है, और एक में जब दो जोड़ेंगे तो ये दो हो गया। अब इसको जब जो, जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन सॉल्व होगा। कि देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को फिर से समझा देते हैं। पहले देखिए इसमें प्लस नहीं सॉल्व करेंगे, पहले डिवीजन सॉल्व करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि देखिए पहले ब्रैकेट है, इसमें ब्रैकेट इस क्वेश्चन में है नहीं, और इसके बाद ओ आप भी नहीं है, फिर डिवीजन है, तो इसलिए पहले डिवीजन सॉल्व करेंगे। और एडिशन जो जोड़ है वो तो बाद में है, तो इसलिए इसको ना सॉल्व करके हम इसे सॉल्व किए हैं। तो दो भागे दो इक्वल टू वन, एक हो गया, और इसमें प्लस और ये दो लिख लिए, टोटल हुआ इसका आंसर तीन हुआ। ये पहला क्वेश्चन हो गया। ऐसे ही आइए हम दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। पहले इसमें क्या करेंगे, देखिए प्लस नहीं करेंगे, पहले भाग करेंगे। तो ये हो गया चार, आठ में जब दो का भाग देंगे तो ये चार हो गया। फिर इसमें ये प्लस चार, ये माइनस हो गया। तो अब देखिए इसमें पहले प्लस सॉल्व करेंगे, तो चार चार आठ माइनस पाँच, कितना आंसर आ गया, तीन। वैसे ही अब देखिए तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन में सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे, देखिए इस क्रम में न प्लस सॉल्व करेंगे न भाग सॉल्व करेंगे, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, क्योंकि पहले में ब्रैकेट है। तो इस ब्रैकेट को जब सॉल्व किए तो कितना आंसर आया, तीन। फिर उसके बाद क्या हुआ, इस यहाँ पर भाग का सिंबल लगा दिए, फिर ये बारह लिख दिए, फिर प्लस छत्तीस। अब बारह में जब तीन का भाग देंगे, अब देखिए भाग सॉल्व करेंगे तो कितना आया, चार आया, और इसमें फिर प्लस कर दिए, ये छत्तीस कर दिए, तो इसका आंसर कितना आ गया, चालीस। ओके दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा और पांचवा। इसमें देखिए हम इस ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे तो कितना आया, देखिए वहाँ पर हमने लिखा है, सबसे पहले ये सॉल्व होगा तो कितना आ गया, नौ आ गया, फिर प्लस पाँच आ गया, फिर ये अपना ब्रैकेट हो जाएगा, फिर माइनस सोलह, फिर प्लस बारह। अब कौन सा ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, अब ये नहीं करेंगे, पहले इसको सॉल्व करेंगे। तो कितना हुआ, पाँच और नौ चौदह, फिर माइनस ये हो गया सोलह, फिर प्लस बारह। फिर इन दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो कितना होगा, ये सोलह में से जब चौदह घटाएंगे तो दो आएगा, फिर इसको प्लस बारह। अब इसका आंसर कितना आ गया, बारह दो चौदह, ये आपका आंसर आ गया। अब इसी तरह से सिक्स क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें देखिए आपका भी यूज हुआ है, जो आप ये है इसका यूज हुआ है। तो सबसे पहले हम कौन सा सॉल्व करेंगे, ये आपको सॉल्व करेंगे। इस ब्रैकेट के अंतर्गत ऑफ है तो ब्रैकेट के अंतर्गत ही ऑफ है, तो ब्रैकेट के अंदर ही ऑफ है ना, तो पहले आपको सॉल्व करके फिर ब्रैकेट सॉल्व होगा। हम ब्रैकेट के सॉल्व कर रहे हैं पर आपको पहले सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि ये ब्रैकेट के अंदर है। तो आपके स्थान पर हमने क्या लिखा था, का लिखते हैं, का का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, तो हमने यहाँ गुणा कर दिया छः और दो, तो इन दोनों का जब गुणा करेंगे कितना आएगा, बारह आएगा, और ये भागे तीन, यहाँ क्या है प्लस चार, अब ये ब्रैकेट कर दीजिए और इधर माइनस दस हो जाएगा। अब इसमें क्या करेंगे, भाग को सॉल्व करेंगे, कितना आया, चार आया, फिर प्लस चार हुआ, तो अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, इसको पहले आप लिख लीजिए, तो इसको सॉल्व करेंगे तो चार चार आठ आया, माइनस दस इक्वल टू दो। ये देखिए इसका आंसर आ गया। तो इस तरह से हमने BODMAS Rule के लगभग जितने आते हैं क्वेश्चन को आपके सामने प्रेजेंट किया। आ, आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इस तरह से हम DRDO के और सिलेबस के क्लास आगे लेते रहेंगे आपके साथ।